हेलो एवरीवन, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक और जॉब नोटिफिकेशन लेके आ गया हूँ जो कि हिमाचल प्रदेश के प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी डिपार्टमेंट में निकली है। इसमें लगभग आपके चौदह पदों पर भर्ती निकली है। इसमें कौन कौन से पदों पर भर्ती निकली है, चलिए हम इन्हें देखते हैं। तो इसमें जो फर्स्ट पद है वो है पीएन का, यानी कि चपरासी का। इसमें दो पद निकले हैं। एक इसमें आप इसमें देख सकते हैं कि एक पद इसमें एससी के लिए रिजर्व है, एक ओबीसी के लिए, और चौकीदार के तीन पद है, एक जनरल के लिए, एक एससी के लिए, एक ओबीसी के लिए है। और तीसरी है बाइंडिंग मशीन Attendant, इसके सात पद निकले हैं, तीन जनरल के हैं, एक एससी का है, दो ओबीसी का है और एक ईडब्ल्यूएस का है। और जो फोर्थ पोस्ट है वो है पैकर की, इसमें दो पद निकले हैं जो दोनों ही जनरल के लिए रिजर्व हैं। आप इसमें देख सकते हैं कि ये ये इसमें वैकेंसियाँ निकली है, तो टोटल इसमें चौदह वैकेंसियाँ निकली हैं, आप इसमें देख सकते हैं। तो इन्होंने इन्होंने सैलरी भी इसमें मेंशन की गई है कि आपको तीन सौ रुपये पर डे जितना हिमाचल गवर्नमेंट का नॉर्म रहता है वो दिया जाएगा। तो इस हिसाब से दस हज़ार के करीब आपकी सैलरी बन जाएगी। तो इसमें देख सकते हैं कि आवेदन इन्होंने कहा है कि आप दो तारीख से इसके आवेदन स्टार्ट हो जाएंगे और सत्रह दस तक आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं और ऑफलाइन इसको अप्लाई करना पड़ेगा। तो इसमें आप देख सकते हैं कि ऑफलाइन ही आपको अप्लाई करना पड़ेगा। और इसमें इन्होंने अपना फॉर्म भी डाउनलोड करके दिया गया है, तो आप उससे डाउनलोड करके उसमें फॉर्म भर सकते हो और स्पीड पोस्ट या रजिस्ट्री के थ्रू उसे भेज सकते हो। तो इसमें इन्होंने क्वालिफिकेशन बताया गया है कि आपके पास कितनी कितनी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, तो आप इसमें देख सकते हैं। तो इसमें आयु मेंशन की गई है, वो अठारह से पैंतालीस साल की होनी चाहिए। और जो इसके लिए पीएन के लिए आवश्यक जो क्वालिफिकेशन दी है वो किसी भी स्कूल मान्यता प्राप्त बोर्ड से आपके पास दसवीं की परीक्षा आपने उत्तीर्ण की होनी चाहिए और आपको हिमाचल प्रदेश की रीतियों और बोलियों का ज्ञान होना चाहिए, तो ये इसके लिए चाहिए। और चौकीदार के लिए भी अठारह से पैंतालीस साल चाहिए। उम्मीदवार की गणना प्रथम वर्ष एक एक दो हज़ार तेईस को मानी जाएगी। अनुसूचित अन्य जाति के, के विरुद्ध आवेदन करने वाले संबंधित उम्मीदवारों को ऊपरी आयु में पाँच वर्ष की छूट जाएगी, यानी कि अगर आप S C S T O B C में हैं तो उन्हें पाँच वर्ष तक की छूट इसमें दी जाएगी। इसके लिए जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो किसी भी बोर्ड से आपके पास एट्थ पास होना चाहिए और आपको हिमाचल प्रदेश का कस्टम मैनर का पता होना चाहिए। और जो अगली पोस्ट है वो है बाइंडिंग मशीन, इसके लिए भी अठारह से पैंतालीस साल आपकी एज रखी गई है। और, और जो इसमें क्वालिफिकेशन है वो किसी भी बोर्ड से आपके पास एट्थ होना चाहिए और जो है आपको साधारण बाइंडिंग का ज्ञान होना चाहिए। और पैकर जो है इसके लिए आपके पास अठारह से पैंतालीस इसकी एज रखी गई है। और इसमें आपके पास किसी भी दसवीं आपके पास मैट्रिक होना चाहिए, टेंथ होना चाहिए और किसी भी सरकारी अर्ध सरकारी कार्यालय में पाँच वर्ष का पैकर के पद का व्यवहारिक अनुभव होना चाहिए। और बाकी आपका जो वांछित योग्यता आपकी हिमाचल प्रदेश का कस्टम मैनर का आपका रहता है वही रहेगा। और आप इसमें देख सकते हैं कि आपका सिलेक्शन किस प्रकार से होगा। आपका जो सिलेक्शन होगा वो आपके टेंथ मैक्स मार्क्स के बेस पे होगा। तो आप इसमें देख सकते हैं कि अगर आपके टेंथ में अच्छे मार्क्स है तो आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो इसमें ये पंद्रह मार्क्स की वैल्यूएशन रहेगी जो इसमें मेंशन की गई है, तो आप इसमें देख सकते हो। तो ये वैकेंसियाँ निकली है, जो भी इसके लिए एलिजिबल है वो इसके लिए अप्लाई कर सकता है। और इन्होंने इसमें अंतिम में फॉर्म भी मेंशन किया है, जैसे कि इसमें इन्होंने मेंशन किया गया है कि किस प्रकार से आपका सिलेक्शन किया जाएगा और आपको कितने कितने मार्क्स इसमें लग रहे हैं, आवेदक के हस्ताक्षर, और इसमें देख सकते हैं। और इसमें फॉर्म भी मेंशन किया है, तो आप इस फॉर्म को भर सकते हो अगर आप इसकी योग्यता रखते हो। तो इसमें ये लगभग डेली बेसिस पे है, चार या पाँच साल बाद आपको रेगुलर कर दिया जाएगा। तो ये काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। आप पीएन चपड़ासी से क्लर्क के पद तक प्रमोट हो सकते हो अगर आपके पास ट्वेल्थ या उससे ज़्यादा हो। तो ये आज मैं वैकेंसी लेके आपके लिए आ गया था। तो आप इसमें देख सकते हो कि चौदह पदों पर ये भर्ती निकली है, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। धन्यवाद।